हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में Redvelvetcake की एक बहुत ही शानदार और कुछ हट करके केक की decoration मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और साथ ही आज मैं आपको ये भी बताऊंगी कि कैसे Redvelvetcake के आप क्रम्स बना सकते हैं, कैसे उसे आसान तरीके से इवनली अपने केक पर स्प्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए Redvelvetcake को बना करके उसकी लेयर कट करके मैंने चीज़ फ्रॉस्टिंग लगा करके उसकी आइसिंग की है। इन दोनों के ही डिटेल मेथड आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जो केक की सबसे टॉप लेयर थी उसको मैंने देखिए हाथों से इस तरीके से तोड़ लिया है और थोड़ी देर के लिए मैंने इसे फ़ैन के नीचे ऐसे ही छोड़ दिया था, जिससे कि ये थोड़ा सा ड्राई हो गया। और अब अभी भी इसके पीस क्योंकि कुछ मोटे और कुछ पतले हैं तो इसको एकदम फाइन बनाने के लिए मैं इसे मिक्सर जार में डाल करके एक बार चलाऊंगी। तो पूरे ही मिक्सचर को हम इसे डाल लेंगे। अगर आपको लगता है आपका केक अभी भी सॉफ्ट है तो आप थोड़ी देर और इसे फ़ैन के नीचे छोड़ दीजिएगा। और यहाँ पर देखिए मिक्सी में चलाने से बिल्कुल ड्राई सा पाउडर हमारा बन गया है और ऐसा ही पाउडर हमें अपनी केक की decoration के लिए चाहिए। ये देखिए, कुछ लोग बोलते हैं हमारा केक काफ़ी गीला है, स्टिकी है, उसके ड्राई क्रम्स नहीं बन रहे हैं। तो ऐसी स्टेज में आप इस मिक्सचर को 30 सेकेंड के लिए माइक्रोवेव अवन में गर्म कर लीजिएगा। तो अब डिज़ाइन बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने एक बाउल लिया है जो कि मेरे केक के लगभग एक इंच छोटे साइज़ का है। इसे मैंने सेंटर में रख दिया है और अब मैं ले रही हूँ इस तरीके की बड़ी वाली छन्नी और इसके अंदर हम डालेंगे हमारे क्रम्स और इसकी मदद से हम अपने केक के ऊपर इवनली क्रम्स को स्प्रेड करेंगे। तो इस तरीके से बहुत ही बढ़िया तरीके से आपका जो ये क्रम्स है वो केक पर लग जाएगा। फ्रेंड्स, जो चाय छानने वाली छन्नी होती है वो आप नहीं लीजिएगा क्योंकि उसके जो छेद होते हैं वो बारीक होते हैं। आप इसी तरीके की जो सब्जियां धोने वाली छन्नी आती है उसी को यूज़ कीजिएगा। और पहले देखिए हम ऊपर की तरफ इसे अच्छे से शेक करेंगे जिससे कि सारा बारीक वाला फाइन क्रम्स जो है वो हमारे केक पर आ जाएगा। ये देखिए, और अब धीरे से हमने जो ये बाउल रखा है उसको हम हटा लेंगे। तो बीच के पार्ट में हमें वाइट चाहिए था जो हमें मिल गया है। और अब थोड़े से क्रम्स को हम हाथों में लेकर के बोर्ड को उठा करके इसकी साइड्स में भी चिपका देंगे। क्रीम की मदद से ये आराम से स्टिक भी हो जाएंगे। तो धीरे धीरे करके देखिए सारे क्रम्स को मैंने केक के चारों तरफ भी लगा लिया है। कुछ बोर्ड पर गिर गया है उसे भी मैंने स्टिक करके बोर्ड को फाइनली क्लीन भी कर लिया है। अब जो स्पेस हमारी केक की कहीं कहीं दिख रही है उसको कवर करने के लिए फ्रेंड्स मैंने जो ये फूड स्प्रे पाउडर होता है रेड कलर का वो लिया है और जहाँ भी मुझे गैप्स दिख रहे हैं वहाँ पर मैं इसे फिल कर रही हूँ। तो इस तरीके से आपका जो केक है वो पूरी तरीके से रेड दिखेगा। तो जब भी कभी आप ऐसे केक बना रहे हो, आपकी कहीं साइड्स छूट गई हो तो ज़रूरी नहीं दोबारा क्रम्स उस जगह पर लगाएं, आप स्प्रे पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब बीच में फ्रेंड्स मैंने ये हार्ट शेप का कटर लिया है और इसको बीचों बीच मैंने केक के प्लेस कर लिया है। और अब इसके अंदर मैं स्पून की मदद से जो बाकी बचा हुआ क्रम्स है उसको स्प्रेड कर रही हूँ। मैंने तो फ्रेंड्स ये एनिवर्सरी केक के लिए हार्ट शेप लिया है, आप चाहें तो सर्कल, स्क्वायर या जो भी आपको शेप पसंद हो आप वो ले सकते हैं। अच्छे से क्रम्स को स्पून से मैं प्रेस करके दबा रही हूँ क्योंकि हम जब इस मोल्ड को निकालेंगे तो हमें एक हार्ट शेप मिल जाएगी। तो अब धीरे से इसको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए, पाउडर हमारा थोड़ा ड्राई था, इसीलिए शेप थोड़ी सी डिस्टर्ब हो गई है, बट हम इसे स्पून से थोड़ा सा ठीक कर लेंगे इस तरीके से। और अब जो हमने वाइट पार्ट छोड़ा है केक के ऊपर, उसको हम star nozzle की मदद से कवर करेंगे। तो मैंने पाइपिंग बैग में वही क्रीम भरी है जिससे हमने केक की लेयरिंग की थी। तो अब धीरे धीरे करके सर्कल में ही हम इस पूरे गैप को स्टार वाले फ्लावर से कवर कर लेंगे। फ्रेंड्स, इस काम को एकदम आप सफाई से कीजिएगा क्योंकि तभी आपका केक जो है वो सुंदर लगेगा। तो यहाँ पर जो हार्ट शेप हमने बनाई थी उसको भी मैंने देखिए क्लियर कर लिया है। अब जो हमने हार्ट शेप की एजेस बनाई हैं उसको हम एडिबल पर्ल से कवर करेंगे। तो एक एक पर्ल को मैं बिल्कुल पास पास एकदम चेन की तरह प्लेस करती जा रही हूँ और हार्ट शेप के हिसाब से मैंने देखिए एक छोटा सा गोल्डन हार्ट भी बना लिया है। नीचे की तरफ हम सेम उसी पाइपिंग बैग और उसी Nozzle से डबल बॉर्डर बनाएंगे। तो पहले तो देखिए हम एक बॉर्डर बना रहे हैं। इस बॉर्डर को बनाने में फ्रेंड्स आपको थोड़ी दिक्कत आ सकती है क्योंकि क्रम्स के साथ जो है वो फ्लावर चिपक के आ जाता है। तो धीरे धीरे आप पहला बॉर्डर बना लीजिएगा और फिर एक दूसरा बॉर्डर भी। तो यहाँ पर देखिए हमारा बहुत ही सुंदर सा Redvelvetcake एकदम बढ़िया से और झटपट से बन करके रेडी है। तो आज की मेरी टिप्स को आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा अगली बार जब भी आप Redvelvetcake बनाएं या उसके क्रम्स से केक की डेकोरेशन करने वाले हो। तो आज की वीडियो अगर यूज़फुल लगी हो, पसंद आई हो तो फटाफट से इस वीडियो को बिना देरी किए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। साथ ही चैनल को SUBSCRIBE करके साइड में दिया गया बेल आइकन जरूर दबाइएगा। आप चाहें तो मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।